हॉलीवुड फिल्मों में कराटे या मार्शल आर्ट के मार्गदर्शक ब्रूस_ली का जन्म 27 नवंबर 1940 को अमेरिका के सन फ्रांसिस्को शहर में कैलिफोर्निया में हुआ। उनके पिता का नाम था ली होई चियोन और माताजी के नाम था ग्रेस हो। ब्रूस_ली के पिता ली होई चियोन हांगकांग में ओपेरा सिंगर थे और ब्रूस_ली को मिलाकर उनके कुल चार संतान थे। ब्रूस_ली बचपन से ही हांगकांग में रहते थे और एक काबिल अभिनेता थे जो बाद में अमेरिका चले गए, जहां उन्होंने मार्शल आर्ट्स लोगों को सिखाया। उन्होंने टेलीविज़न शोज में अभिनय किए। उनके कुछ ज़बरदस्त फिल्में और टीवी सीरियल के नाम है द ग्रीन हॉर्नेट, जो 1966 से 1967 एक साल खूब चली, चाइनीज कनेक्शन और फिस्ट्स ऑफ फ्यूरी। उनके फिल्म Enter the Dragon के बाद ही 20 जुलाई 1973 उनका निधन हो गया, सिर्फ 32 साल के उम्र में। उनका पूरा नाम ब्रूस उस हॉस्पिटल के नर्स ने रखा जहां उनका जन्म हुआ। हालांकि उनके शुरुआती स्कूल में उनके इस नाम का उपयोग उनके माता-पिता ने नहीं किया। ब्रूस ने अपने जीवन में तीन महीने के उम्र में सन 1941 में एक फिल्म में काम किए जिसका नाम था गोल्डन गेट गर्ल, जिसमें वो बतौर बाल कलाकार काम किए थे। साल 1946 के शुरुआत तक ब्रूस_ली कुल 20 फिल्मों में बाल कलाकार के रूप में दिखे। उन्होंने अपने जीवन में डांस भी सीखा और हांगकांग के चा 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 कंपटीशन को भी जीता। साथ ही उनको उनकी कविताओं और किताबों के लिए भी जाना जाता है। फिलोसॉफी के ऊपर ब्रूस_ली ने बहुत बढ़िया कुछ किताबें लिखे हैं। जब ब्रूस_ली किशोर थे या युवा थे तो उनके चीनी होने के कारण उन्हें ब्रिटिश लड़के बहुत ताना मारा करते थे। बाद में उन्होंने साल उन्नीस सौ तिरपन में कुंफू मास्टर यप मैन के संरक्षण में कुंफू की पूरी तालीम ली और बाद में वो अमेरिका अपने फैमिली के पास सेटल हो गए। अमेरिका में जहां ब्रूस_ली रहते थे वो जगह था वा-, वाशिंगटन।
वहां उन्होंने डांस टीचर के रूप में काम किए। ब्रूस_ली ने अपने हाई स्कूल की शिक्षा एडिसन यूनिवर्सिटी ऑफ वाशिंगटन से पूरा किए। उनको एक नौकरी भी मिली थी जिसमें वे हांगकांग में सीखे हुए मार्शल आर्ट के विंग चुन स्टाइल का ट्रेनिंग दिया करते थे। इसी बीच उनकी मुलाकात लिंडा एमरी से हुई। लिंडा से 1964 में ब्रूस_ली ने विवाह किया और उसके बाद उन्होंने सियाटल में अपना खुद का एक मार्शल आर्ट का स्कूल खोले। बाद में जब लिंडा के साथ ऑकलैंड और लॉस एंजलिस गए, जहां उन्होंने और दो मार्शल आर्ट स्कूल खोले। उन्होंने अपना सबसे जबरदस्त स्टाइल जो खासकर सिखाया उसका नाम था जीत कुने दो, जिसके लिए वो मशहूर है। इसको हिंदी में बोलते हैं मुट्ठी को भेदने के तरीका, the way of the intercepting fist. बाद में उनके दो बच्चे भी हुए जिनका नाम था ब्रैंडन ली। ब्रैंडन का जन्म 1965 में हुआ और उनके कन्या शैनॉन, जिनका जन्म 1969 में हुआ। ब्रूस_ली ने कुछ टीवी सीरियल्स में काम किए जिसमें सबसे पॉपुलर था द ग्रीन हॉर्नेट। इसमें कुल 26 एपिसोड में वे काम किए, जिसमें ब्रूस ने अपने एक्रोबैटिक या लचकपन और फाइटिंग स्टाइल का प्रदर्शन किया। उन्होंने आयरोनिसाइड और लॉन्ग स्ट्रीट जैसे टीवी शो में गेस्ट अपीयरेंस में दिखे। ब्रूस ने कुंफू नामक एक टीवी शो में अपना सुझाव दिए, लेकिन उसमें मुख्य भूमिका में डेविड कॉरेडाइन थे। 1971 में ब्रूस_ली लॉस एंजलिस को छोड़ हांगकांग चले गए। उनकी कुछ बॉक्स ऑफिस तोड़ देने वाली फिल्में हैं फिस्ट्स ऑफ फ्यूरी, जो 1971 के आखिरी समय में रिलीज हुई थी, द ग्रीन हॉर्नेट, जिसमें उन्होंने अपने जीत कुने दो की काबिलियत को बखूबी दर्शाया। वर्ष 1972 में द चाइनीज कनेक्शन फिल्म ने उनके पिछले फिल्मों के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिया। बॉक्स ऑफिस में धमाल मचाया था ये फिल्म, लेकिन क्रिटिक या आलोचक लोगों के वजह से अमेरिका में इसका बोलबाला थोड़ा ठंडा रहा। उनका सबसे बड़ा हॉलीवुड प्रोजेक्ट था Enter the Dragon, जिसके बाद उनकी मौत हुई। ब्रूस_ली के मौत के बारे में हम लोग एक दूसरे वीडियो में जल्द डिस्कस करेंगे। हॉलीवुड।